पिछले वीडियो में हम देखे थे कुछ बेसिक किस्म के इंग्लिश फुट का नाम क्या है और कौन-कौन सा स्ट्रेस पैटर्न फॉलो करके वह सब फुट बनाया जाता है। जैसे कि एक अनस्ट्रेस्ड और एक स्ट्रेस्ड से बनता है आयम्ब, और आयम्ब से लिखा हुआ, आयम्ब में लिखा हुआ लाइन को बोला जाएगा आयम्बिक लाइन, और कविता को बोली जाएगी आयम्बिक, सॉरी मीटर को बोली जाएगी आयम्बिक मीटर। इसका उल्टा यानी कि एक स्ट्रेस्ड उसके बाद एक अनस्ट्रेस्ड को बोला जाएगा ट्रोकेइक मीटर। और अगर एक लाइन स्कैन करने के बाद अंत में कोई अकेला स्ट्रेस्ड सिलेबल छूट गया तो उसको बोला जाएगा कैटालेक्टिक, जिसको अकेला भी एक मीटर काउंट किया जा सकता है। और अगर लाइन के अंत में अकेला कोई अनस्ट्रेस्ड सिलेबल छूट गया तो उसको बोला जाएगा हाइपरमेट्रिकल, जो अगर अकेला रहे तो उसे फुट काउंट नहीं किया जाता। तो ये चार किस्म के फुट के कंस्ट्रक्शन हम याद किए थे, और आज कुछ और किस्म के फुट हम देखेंगे। जैसे कि अगर कोई लाइन में, कोई फुट में दो सिलेबल हो और दोनों ही अनस्ट्रेस्ड हो तो उसको बोला जाएगा पिरस। पर कोई फुट में दो सिलेबल हो और दोनों ही स्ट्रेस्ड हो तो उसको बोला जाएगा स्पॉन्डी। इसके अलावा ये दोनों किस्म के फुट भी इंग्लिश पोइट्री में काफ़ी इस्तेमाल होती है। पहला वाला होता है तीन गो सिलेबल का बनाया हुआ एक फुट, जहां पहला दो सिलेबल अनस्ट्रेस्ड और तीसरा सिलेबल स्ट्रेस्ड है, इसको बोला जाता है एनापेस्ट। और पहला वाला स्ट्रेस्ड सिलेबल और सेकंड और थर्ड अनस्ट्रेस्ड सिलेबल, इससे बनता है डैक्टाइल फुट। एनापेस्ट और डैक्टाइल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब अगर आप सोचेंगे कि दो और तीन सिलेबल वाला कितना फुट हो सकता है, तो ये सारे नाम आपके लिए आ जाएगा। ये सारे नाम किसी न किसी किस्म का बाइसिलेबिक या ट्राइसिलेबिक फुट के नाम है। तो यहाँ हमें याद रखना होगा कि एग्जाम पर्पस के लिए ये सब इम्पॉर्टेंट नहीं है। सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आयम्बिक, ट्रोकेइक, एनापेस्टिक और डैक्टाइलिक। एक बात और देख लीजिए, ये हुआ स्ट्रेस का पैटर्न, यानी कि कौन सा सिलेबल पर कितना स्ट्रेस रहेगा उसके हिसाब से ये तय होता है। और ये रहा फुट का नाम, नेम ऑफ फुट, मतलब अगर एक अनस्ट्रेस्ड और एक स्ट्रेस्ड सिलेबल हो तो उसको आयम बोला जाएगा, उस फुट को आयम बोला जाएगा और उससे लिखी गई लाइन को आयम्बिक लाइन बोला जाएगा। वैसे ही दो अनस्ट्रेस्ड और एक स्ट्रेस्ड सिलेबल से बना ट्राइसिलेबिक फुट को एनापेस्ट बोला जाएगा और एनापेस्ट फुट से लिखी गई लाइन को एनापेस्टिक लाइन बोली जाएगी।
जो भी हो, आयम्बिक, ट्रोकेइक, एनापेस्टिक और डैक्टाइलिक के अलावा हमें पीरिक और स्पॉन्डी को भी कुछ हद तक याद रखना है, क्योंकि हालांकि कोई कविता या कविता की कोई लाइन पूरी तरह से पिरिक या स्पॉन्डेइक फीट में नहीं लिखी जाती, लेकिन वेरिएशन के हिसाब से पिरिक या स्पॉन्डी हमें हमेशा मिल सकता है, अक्सर मिल सकता है, हमेशा ना हो अक्सर मिल सकता है। लेकिन ये जो बाकी देख रहे हैं ट्राइब्रैक, एम्फीब्रैक, बैकियस, एंटीबैकियस, ट्रिटस और लास्ट वाला मोलोसस, ये सब उतना इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम पर्पस के लिए। आगे के वीडियो में हम देखेंगे कुछ एग्जाम्पल verse का Scansion, कुछ काफ़ी पॉपुलर कवियों से लिखी गई कविताओं की कुछ स्टैंजास को हम चुन लेंगे और तय करेंगे कि वह सब कविताओं का metre क्या है और स्कैन करके कैसे लिखा जा सकता है कि स्कैन करके हमें क्या मिला। तो अब के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम Scansion के प्रैक्टिस शुरू करेंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन पोर्शन पर मैं एक Wikipedia पेज का लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से आपको अलग-अलग किस्म के फुट का कैरेक्टरिस्टिक और नाम पता चल जाएगा। Thank you.